दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Facebook profile से फॉलो बटन को कैसे हटाते हैं। अगर आप अपनी Facebook profile से फॉलो बटन हटाकर ऐड फ्रेंड का बटन लगाना चाहते हैं तो ऐसा आप कर सकते हैं। पहले तो आपको ये देखना है कि आपकी Facebook profile पर कौन सा बटन आ रहा है, फॉलो का बटन आ रहा है या ऐड फ्रेंड का। तो आप ये देखेंगे कैसे? आप ये दूसरे आईडी में देख सकते हैं या दूसरे मोबाइल में देख सकते हैं। अगर आप अपनी ही फेसबुक आईडी में देखना चाहते हैं तो आपको फेसबुक प्रोफाइल में आना है। यहाँ पर आपको 3 डॉट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा व्यू अस, आपको इस पर क्लिक करना है। तो आपकी प्रोफाइल दूसरे के मोबाइल में किस तरह से दिखाई देगी वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। आप देखेंगे अभी मेरी प्रोफाइल पर फॉलो बटन आ रहा है, तो इसे हटाकर यहाँ पर हम ऐड फ्रेंड का बटन लगाएंगे। तो इसके लिए आपको फेसबुक ऐप को अपडेट करना है, ओपन करना है, ऊपर 3 लाइन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सबसे नीचे आना है, सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। इसके बाद कुछ और सेटिंग निकल कर आएगी, यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी, how people find and contact you, आपको इसे ओपन करना है। ये सेटिंग ओपन करने के बाद ऊपर में आपको एक सेटिंग मिलेगी, who can send you friend request. ये फ्रेंड ऑफ फ्रेंड पर सेट है, आपको इसे ओपन करना है और आपको इसे यहाँ पर एवरीवन पर सेट कर देना है। ये एवरीवन पर सेट हो गया। अब इसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेटिंग मिलेगी, फॉलोअर्स एंड पब्लिक कंटेंट, आपको ये वाली सेटिंग को ओपन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे ये पब्लिक पर सेट है, तो आपको इसे पब्लिक से हटा के फ्रेंड पर सेट कर देना है। अगर ये पब्लिक वाला बटन काम नहीं कर रहा है तो ये इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि आपने अपनी फेसबुक प्रोफाइल पर लॉक लगाया है। पहले आपको क्या करना है, फेसबुक प्रोफाइल को अनलॉक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ये पब्लिक वाला बटन काम करेगा। पब्लिक से आपको हटाकर इसे यहाँ पर फ्रेंड पर सेट कर देना है। ये दो सेटिंग आपको करना है। इसके बाद आपकी फेसबुक प्रोफाइल से फॉलो का बटन हट जाएगा और ऐड फ्रेंड का बटन आ जाएगा। अब ये आया है या नहीं कैसे देखेंगे, यहाँ पर 3 डॉट पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों व्यू अस पर क्लिक करना है। तो दूसरा के फोन में आपकी प्रोफाइल किस तरह से दिखाई देती है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। आप देख सकते हैं पहले यहाँ पर फॉलो का बटन आ रहा था, अब यहाँ पर ऐड फ्रेंड का बटन आ गया है। इस तरह से आप फॉलो बटन को हटाकर ऐड फ्रेंड का बटन लगा सकते हैं। वीडियो से अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए।